दोस्तू इस वीडिएयों में मैं बहुत इमपोर्टन टॉपिक बारे में बात करने जा रहा हूँ वो है वै मेनके टेक्स सेटंग। तो कहीं भी हो तक्स का सेटिंग करना बहुत इंपोर्टन्ट हो क्योंकि government आपको उसके बिना इजाजत नहीं देती है कि आप किसी भी तरह का कोई business कर सको तो online store है आपका इसका मतलब वो भी एक business है तो चलिए आप सीखते हैं कि किस तरीके से आप अपने store का tax setting कर सकते हो तो सबसे पहले आपको यह tax setting enable करने के लिए general में setting में अपको बताया था तो मैंने आपको अपना आपको टिक करना होता है कि हां मैं tax tax और अभी हमारे पास क्या क्या option है तो सबसे पहले tax का option आता है उसका जितने भी तरह के rate है tax का यह जो तीन आपको दिख रहा है वो rate है tax का और उसका नाम तो इस पर मैं बाद में आता हूं सबसे पहले आपको बता है तो tax का option पहला price entered with tax मतलब जो भी price मैं enter करूँगा product में वो क्या tax के साथ है या बिना tax के है मतलब अगर आपने यहाँ पे no डाला है तो इसका मतलब यह है कि अगर आपके store में 100 रुपए दिखाये जा रहा है तो tax उसके उपर से लगीगा और अगर आपने yes किया है तो 100 रुपए ही है और tax रेक सब included है वो tax खुद में जब check out करोगे तो check out के time पर दिखाएगा कि आपको कितना pay करना है जब tax इससे अलावा जिस तरीके से restaurant में होता है कि आपको price menu दिखाया जाता है और जब आप choose करते हो जब bill बनता है तो उसमें tax अलग से लगता है और generally अगर आपके कोई mobile phone अगरा खरिटते हो तो उसमे क्या होता है कि जितना price है उतना ही price है VST वो खुद बखुद उसमें included होता है या tax उसमें included होता है तो वह आप देख लेना आप किस तरीके से करना चाहते हो अगर आप डिरेक्ट उस तरीके से रखना चाहते हो कि आप calculate करके डालोगे और 100 रुपए अगर किसी user को दिख रह है customer के shipping address पे या customer के billing address पे या shop के base address पे तो आपको shipping address पे basically करना चाहिए जहां पे आप ship कर रहे हो ठीक है by default यही आता है क्योंकि shipping और billing same ही होता है तो अगर आप bill address भी कर सकते हो अगर वो different different जगर पर मंगा रहा है कि order किसी और state से कर रहा है और भीज कहीं और रहा है वहीं पर आप कर सकते यह better idea रहेगा मेरे हिसाब से और आप लोग अपना देख लेना जिस तरी कैसे setting करना तीसरा है shipping tax classes मतलब shipping tax classes based on cart item standard reduce rate और zero rate मतलब कि अगर आपने बना सकते हो देखो आप यहां पर जब question mark पर करोगे तो वहां पर आपको सारे hints दिखाएगा तो इसमें देख सकते हो आप क्लास में इतने टैक्स लगेंगे इस क्लास पर इतने टैक्स लगेंगे जैसे zero rate मतलब इसमें कोई टैक्स नहीं लगेगा standard rate मतलब मानलो standard rate हमारे हिसाब 12% है तो reduce rate हमने 10% रखा था और zero rate वदलब zero ठीक है तो कौन सा product किस class में आता है वह आप जब product tax class based on card item इसका मतलब है कि card के item पर decide होगा कि shipping पर कितना चार्ज लगने वाला है मतलब जो card वाले पर item पर maximum product का जो टैक्स वाला होगा वो उस पर लग जागा shipping पर ठीक है तो यह यहां पर टिक लगा दो round tax at the sub total level instead of rounding per line अगर आप चाहते हो कि हर product के लिए अलग से sub total rounding करके दिखाए जाए तो आप यहां पर टिक हटा सकते हो अब बात आता है additional tax classes का इस पर मैं अभी आता हूं यही सबसे ज्यादा important है tax में उसके बाद का option जो आता है वो है display price in the shop excluding tax मतलब यह कह रहा है कि tax बाद में calculate होगा यह depend करता है कि किस तरीके से आप करना चाहते हो फिर यहां पर डिस्प्ले प्राइस दिरिंग कार्ट और चेक आउट मतलब कार्ट और चेक आउट के टाइम में आपको टैक्स के साथ दिखाना है या बिना टैक्स के साथ दिखाना है तो शौक पे मैंने रखा है excluding tax मतलब बिना टैक्स के शौक पे दिखेगा और यहां पर कर देता हूँ मैं including tax मतलब कार्ट और चेक आउट पर आने पर उसको पता चल जाए कि हाँ इतना टैक्स तो पे करना पड़ेगा इस इस आइटम के लिए और उसके बाद का option है price display suffix मतलब कि price की आप क्या क करोगे कि जब including tax दिखा रहे हो price में जब यहां पर including तो आप दिखा सकते हो कि GST included, WAC included या फिर जो भी tax included कुछ भी टेक्स आप यहां पर दिखाना चाते हो वह आप यहां से दिखा सकते हो जब आप including tax दिखा रहे होते तो अब यहां पर दिखा रहा है जो हमारे पस last option है व हर एक आईटम के नीचे आप Doll हweile छाते हो यह अफिर लास में यह पिस Allah का crispye क्जी var धुंहिक से हैसा क्रेंफ संधकर सब्सक्राव यह है तो यहां से अप सिलेक्ट कर सकते हो कि क्या सिंगल टोटल दिकंवाते दिखाना है ठीस का यहां पyल्रहर आइटम कितना और 0 rate ठीक है तो standard rate by default एक rate तो वो fix रखता है कि आपको रखना ही रखना है बीना है उसके तो कोई tax हो ही नहीं सकता तो इसलिए वो option हटाने का दिया नहीं है अगर मैं चाहूं तो यह दोनों हटाऊंगा तो यहां पर क्या होगा सेव करूँगा तो आप देखोगे कि यहां से यह दोनों हट जाएगा ठीक है अब हमारे पास सिर्फ एक tax rate है ठीक है इस पर मैं क्लिक करता हूं यहां पर हमें tax का rate देना होता है मतलब मैं यहां पर एक row insert करूँगा जिसमें स्टार का मतलब है कि हर एक कंट्री के लिए और अगर मैं यहां पर आई एंड डालू तो इंडिया सेलेक कर लेता हूं तो इसका मतलब यह है कि यह tax rate जब कोई मेरे शॉप पर कार्ट पर जब चेक आउट के टाइम में इंडिया डालेगा कंट्री तो यह rate अप्लाए होगा बट वो rate तभी अप्लाए होगा जब आपने product में tax के classes में standard rate select करोगे मतलब यह कि जब अभी तो मैंने product आयट करना आपको सिखाया नहीं है फिर भी मैं आपको बता रहा हूं कि कहां पर product को select किया जाता है अब जैसे यहां पर आते हो तो जब price में ही यहां पर पूछता है क और अगर बहुत सारे classes होंगे तो आप अलग-अलग select कर सकते हो कि यह जो product है वो इस class में आ रहा है इतने percent वाले में आ रहा है यह zero tax वाला आ रहा है जैसा कि zero tax था मैं हटा दिया तो उसमें आप fix कर सकते हो अब यहां पर क्या है star का मतलब हर जगा पर यह है कि सब के लिए valid है ठीक है तो अब मैंने इंडिया डाला है तो मतलब इंडिया के लिए valid है कितने percent rate मानलो मैं 20% rate से tax लगाना चाहता हूँ पूरे इंडिया पे और यहां पर कुछ नाम भी दे देना चाहता हूँ GST जैसे फिलाहल आचकल चलता है तो GST अभी यह है नहीं GST वाला भी दिख है इसका priority आप कर दी है two और यहां पर आप कर देते हो इसका कुछ भी नाम दे दो tax one ठीक है तो मतलब दोनों apply होगा लेकिन पहले यह apply होगा फिर यह apply होगा right tax और यहां पर compound का मतलब क्या है कि आप देखो यहां पर लिखा हुआ है choose whether or not this compounded compound tax are applied on top of other tax rate मतलब कि जब एक tax already apply है तो क्या उस tax के भी दाम पर tax लगेगा या नहीं लगेगा यह बता रहा है यहां पर कोई भी problem या कोई भी confusion हो तो आप यह question mark है इस पर hover करोगे तो आप देख सकते हो उन्होंने कुछ hint दिया है तो अगर मैं यहां पर two पे और one पे यह लगा दूँ तो इसका मतलब यह है कि जब already tax calculate हुआ था पहला वाला तो उसके price पे भी tax लगेगा तो यह फिलाल हटा देत दूसरा है shipping मतलब कि shipping वाले पे भी tax लगेगा या नहीं लगेगा देखो यहां पर क्या लिखा हुआ है कि choose whether or not this tax rate also get applied to shipping shipping का अगर आपने 50 रुपए लिए तो क्या उस पर भी tax लगेगा या नहीं लगेगा पुड़क का नाम 100 रुपए shipping चार्ज 50 रुपए तो क्या यह 100 रुपए पर tax लगाए जाए या एक एक हज़ा एक 1.5 रुपए पर तो इस पर depend करता है कि आप ठीक लगा दोगे तो shipping वा vação में पताता हूं यह ऐसे है ठीक है यहाँ पर मैंने कर दिया 30 deeper है kई इन्टर कर दिया मैंने अब यहां का मतलब यह है की इंडिया के लिए दो टवक्ट सप्लाइ हो रहा है right और बाकियों के लिए सिर्फ एक टैक्स अपाई हो रहा है मतलब स्टार का मतलब मैंने पहले बता है कि बाकी सारे ठीक है फॉर एक्जाम्पल अभी एक काम करते हैं इसमें क्या करता हूं मैं यहां पे डाल देता हूं अब क्या है कि यह स्टेट यह कोड जो है वो सिर्फ दिल्ली पे अपलाई होगा और यह इंडिया में तो हो गाई और उसके अलावा सारे स्टेट पे अपलाई होगा ठीक है और दूसरा क्या है कि दूसरा इंडिया छोड़के जो भी आओ सब इस वाले में अपलाई होगा इं तो मैं फिर से अबको बताता हूँ, एक बार और रिभाइस कराता हूँ, पहला स्तार का मतलब होता है, कोई भी, मतलब city, हमने रिस्टेक्ट नहीं किया कि कि city पर tax कितना लगी गा, सारे city बराबरे हमारे लिए, postal code नहीं डाला है कि कोई बिजिव वाला बराबरे मेरे लिए, state और country पर मैं कर रहा हूँ, तो अब मैंने दिखाया कि एक country पर दो tax भी लगा सकते हो, और country ऐसे भी कर सकते हो, कि अगर आपने नहीं डाला, तो पहले तो इंडिया पर मैं बता रहा हूँ, इतना tax है, बाकि सारे country पर आजाओ, इतना tax है, ठीक है, पहला चीज, अब इंडिय नहीं, तो star ही रहने दो, same city के साथ है, यहाँ पर आप rate define कर सकते हो, यह tax का नाम define कर सकते हो, यह important इसलिए है, ताकि जब user invoice पर देखेगा, तो वो यही नाम देखेगा, वो तो यह देखेगा, यह percentage, उसका नाम भी देखेगा, ठीक है, अब यहाँ पर होता है priority, अगर आप एक ही जैसा दो बना रखा है, आपने, जैसे इंडिया इंडिया पे लगने वाला है, या दिल्ली दिल्ली पे लगने वाला है, तो दो tax same apply हो रहा है, तो पहले कौन apply होगा, बात यह आता है, कि यह क्यो important है, पहले कौन apply होगा, तो उसका है यह compound, अगर आपने compound पे टिक जो second tax apply होगा, वो 120 रुपय पे होगा, तो आप देख सकते हैं, क्यों important हो 1 और 2 करना, अगर हमने इसे 1 किया होता, और इसे 2 किया होता, तो पहले 2% apply हो रहा होता, मतलब पहले 100 रुपय पे लगा, तो होगा 102, और 102 पे 20% हो रहा होता, तो यह आपको decide करना है, पहले कौन सा apply करना है, उसके बाद कौन सा apply करना है, और यह matter तब करता है, जब आप compound में tick लगाते हो, अगर आप compound में tick नहीं लगा होगा, तो कोई ज्यादा matter नहीं करेगा, बस यह invoice में उपर नीचे दिखाने का matter करेगा, last वाला option है, shipping address, कि कि इस तरीके से ship वाले address पे भी लगेगा, य इंडिया में ship करने का, तो क्या आप उस पे भी tax लोगे या नहीं लोगे, ठीक है, अब बात करते हैं लोग कि किस तरीके से rate बनाते हैं, तो सबस्पर बदे मैं यहां पर बनाऊंगा नहीं, मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से enter करते हैं, अब उससे पहले मैं आपको मैं बताता हूं कि अगर मान लोग मुझे जैसे आज के date में अगर दिखा रहा है, तो इंडिया में दो तीन तरह के tax लगते हैं, हर तरह के tax पे अलग अलग लगता है, तो for example, मैं बताता हूं कि पहला 12% tax, 12% tax कर दिया, दूसरा कर देते हैं, 6% tax, तो यह मैं class बना रहा हूं tax का, ठीक है, यहां पर आप उसका नाम भी दे सकते हैं, जो यह नहीं है कि आप ऐसा करो, जैसे पहले आप देखे हूं कि standard tax, zero tax, reduced tax, मैं आपके यह समझाने के लिए करता हूं कि इस तरीके से भी आप नाम रख सकते हो, जैसे आप save change करोगा, आप देखोगा यहां पर add हो ज यह मैं अभी आपको बताता हूं, तो CGST और GST में क्या होता है, कुछ इस तरीके का मामला हो जाएगा, CGST और GST का मतलब जो अभी इंडिया में लागू हुआ था कुछ दिन पहले, उसका मतलब यह होता है, कि आप जिस state में business कर रहे हो, उस state में आपको दो tax देना half of divide करके, मतलब अगर एक product पर 5% tax लग रहा है, तो आप बाकी state पर सिर्फ एक tax लगा होगे, देख सकते हो, इंडिया में सारे state पर आप 5% लोगे, और उस tax का नाम होगा IGST, ठीक है, दूसरा यह है कि अगर आप UP में हो, और UP में ही बेच रहे हो समान को, तो आपको दो tax दे आप में आते हो, आप तो 0.5% देना पड़ेगा, पहला देना पड़ेगा central को, cgst, दूसरा देना पड़ेगा state government को, मतलब sgst, तो इस तरीके से आप देख सकते हो, क्यों मैंने ऐसा divide किया था, अब देखो, अब यहाँ पर मैं दोनो एक्जाम्पल दिखाने के लिए आप आप को मैं नहीं कर रहा था, आप यहाँ पर ऐसे भी दिखा सकते हो, कि टी शेट नाम का एक बना सकते हो, कि टी शेट पर मैं इतने percent लूँगा, या फिर आप direct percentage पर बना सकते हो, ताकि जब आप product select कर रहे हो, तो आपको पता हो कि आप कौन सा taxes पर apply करना चाहते हो, यह दो आपको क्या करता है, सारे classes बना लेना है, और मैं कहूंगा, यह वाला सबसे best होता है, कि आप पहले ही define कर लो, कि कितने percent tax वाले के नाम से हो, ताकि आप वो देख सकते हो, जैसे मैंने किया हो, 5% GST rate, 12% GST rate, 18% GST rate, 28% GST rate, फिर मैंने क्या किया, कि वहाँ पे 3 slab बनाया, क्य जो कि मैं यह सिर्फ और सिर्फ इंडिया के लिए कर रहा था, कि इंडिया में product बेचना है, उसके लिए कर रहा था, तो मैंने इसे इंडिया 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 लिखाया, अगर आप इसमें international भी करते, तो एक और row insert करते यहां से, और यहां पे star ही रहने देते, और हर जग जैसे कि आप जानते हो कि दो तरह के टेक्स लगने लगे हैं आज के देखा जाए तो पहला होता है IGST, Integrated GST, दूसरा होता है दो तरह के टेक्स लगते हैं CGST और SGST, तो फिर से मैं आपको बता रहा हूँ कि जहां पर आपका स्टोर है, अगर आप उसी स्टेट में बेच रहे ह होता है, मतलब अगर एक प्रोड़क के 5% लग रहा हो, तो आपको दो पार्ट में डिवाइट करना पड़ता है, 1.5%, 1.5% जो की है पहला ये, दूसरा ये, एक आप Central Government को पे करते हो, जिसका नाम है CGST, दूसरा आप State Government को पे करते हो, जिसका नाम है SGST, और अगर इसके उसको सिर्फ एक टैक्स दिखेगा, और अगर यूजर यूजर यूपी के बाहर का है, तो इसको दो टैक्स दिखेगा, CGST और SGST दोनों, बात बराबर ये, दोनों पर 5% ही गहुँफेर कर लग रहा है टैक्स, बट ये, गवर्मेंट ने ऐसे कहा है, इन्वोइस बनाने के तो आपको इन्वोइस बनने में helpful होगा, अगर आपको टैक्स अभी भी चमझ में नहीं आया है, तो आप कोई भी confusion है, तो आप मेरे से पूछ सकते हो, कि किस तरीके से करेंगे, कमेंट कर सकते हो, मैं आपको जवाब जरूर दूँगा, और अगर आपको समझ में आ गया हो, कि किस क्या है टैक्स और किसने किस सेटिंग करना है, तो आप चैनल को कर लो, सब्सक्राइब और उस वीडियो को कर दो, लाइक,